Hello friend, जैसे कि friend whatsapp आजकल सभी यूज़ करते हैं तो whatsapp में कुछ ऐसे खास setting है जो friend हर किसी को पता नहीं है जैसे कि friend यार दोस्त photo एंड video sent करता है तो automatic whatsapp में download हो जाता है जिसकी बदा से हमारा सारा data खर्च हो जाता है तो अगर आप data safe रखना चाते हैं तो आपको एक setting कर लेनी चाहिए तो कौन से वो setting है तो चलिए हम जानते हैं तो यहां से friend हम WhatsApp open करेंगे और यहां friend हम यह three window पर हम click करेंगे फिर हम friend यह setting पर हम click करेंगे जैसे ही setting पर हम click करेंगे तो यहां friend फिर होगी and data इस पर हम click करेंगे तो ऐसा interface open हो जाएगा तो friend तो यहां friend when using mobile data इस पर हम click करेंगे जैसे ही इस पर click करेंगे तो देख सकते हैं यहां friend यह सब पर tick लगा हुआ है तो यह सब पर हमको tick हटा देना है जैसे हम tick हटाएंगे तो यह हमारे permission के विना को भी photo, audio, video डाउनलोड नहीं होगा जिसके बदर से हमारा data safe रहेगा अब जिसको आप permission देंगे वो ही download होगा फिर हम friend यहां से हम okay कर देंगे टिक हटाके तो यह हमारा safe हो जाएगा अब इसके बाद आप photo and video, audio किसी भी जब आप permission देंगे तभी आप download कर पाएंगे फिर हम friend यहां band connected on wifi इस पर भी वही काम हमको कर लेना है इस पर भी हम click करेंगे और इसका भी हम photo, audio, video यह सब काम टिक हटाके और okay कर देंगे इससे हमको यह फैदा होगा कि जब भी photo and video के permission नहीं देंगे तब तक यह download नहीं होगा तो हमारा data safe रहेगा तो friend यह थी setting तो friend अगर video अच्छी लगी तो please commit करिएगा और ऐसे ही knowledgeable video के लिए हमारे परवेश्टर चैनल को subscribe करके बाइल आइकन को press कर लिजेगा ताकि अगली वीडियो की notification सबसे पहले आपको मिले तो friend फिर मिलेंगे एक knowledgeable video लेकर तो धन्यवाद